सोशल मीडिया पर एक video तेजी से viral हो रही है। इस video में देखा जा सकता है कि एक Police वाला है, कुछ लोग बैठे हैं ग्रुप में और ये Police वाला उन सभी के सामने अपनी वर्दी उतारता है। लोग उसे रोकते हैं लेकिन ये Police वाला नहीं रुकता है, अपनी शर्ट उतार कर बनियान में आ जाता है। आखिर इस Police वाले को क्या हुआ है और इसने सभी के सामने इस तरह से अपनी वर्दी क्यों निकाल दी, इसकी वजह बेहद शॉकिंग है। आपको बता दूं कि ये जो video है ये एमपी के सिंगरौली के कोतवाली Police स्टेशन का है। video में जो एएसआई है उसका नाम है विनोद मिश्रा। बताया जा रहा है कि विनोद मिश्रा एक मीटिंग का हिस्सा बने थे जिसमें कुछ पॉलिटिशियंस और Police वाले इकट्ठे हुए थे। पाइपलाइन और ड्रेनेज के काम की बात को लेकर ये मीटिंग होनी थी, लेकिन इसी दौरान जो पॉलिटिशियन था उसने एएसआई विनोद को धमकी दे दी कि तेरी वर्दी उतरवा दूंगा। बस इसी बात को सीरियसली ले लिया विनोद मिश्रा ने और उन्होंने उस पॉलिटिशियन को सामने के सामने बता दिया कि तू क्या मेरी वर्दी उतारेगा, मैं खुद अपनी वर्दी उतार देता हूं। और वहीं पर मिश्रा ने अपनी वर्दी उतार दी। ये पूरा इंसिडेंट सीसीटीवी में कैद हो गया जो अब सोशल मीडिया पर viral हो रहा है। सबसे बड़ी बात, ये इंसिडेंट छः महीने पहले का है, दो फरवरी का ये इंसिडेंट है, लेकिन viral अब हुआ है। सोशल मीडिया पर इस video के viral होने के बाद मिश्रा के खिलाफ जांच शुरू कर दी गई है और इस मामले की अब पूरी तरह से तहकीकात की जाएगी।